करो मेरे porn, न काकी लिए ज्छायाँ जितिक हुत्ए यकार है मिकी ज्छनाब है यहां आप चार्दबारी मिए जीनाव हैं। हमारी के सबस्कें हुआ हैं। कर दो आपर इसने लगाइए वो भोलता है कि हम अधर बॉटती यहां का करो गहां तो इसने लगाई यह 가장 कि आपकरोगे देखो यह तो यहां को इन्सानिये तो रहना तो हर किसी नहीं इस वीडियो आपके सामने लाने जा रहा हूँ जिस वीडियो को करने से पहले मैंने सो बार सोचा क्या ये वीडियो मुझे करनी चाहिए क्योंकि ये वीडियो किसी की धर्म के साथ किसी की आस्था के साथ जुड़ी हुई है और मैं जानता हूँ कि ये मैटर बहुत सेंसिटिव होते हैं इसलिए मैंने सो बार सोचा शायद मैं नहीं करता मुझे क्या जरूरत है मेरे पास बहुत सारी खबरे हैं बहुत सारी स्टोर करूंगा मुझे इस दूविदा में पढ़ने की जरूरत क्यूं है लेकिन अगर ये वीडियो में आप तक नहीं पहुंचाता तो ये सवाल मुझे अंदर से कुरेता रहता क्या मैंने अपने प्रोफेशन के साथ जस्टिस किया या फिर मैं डर गया सच दुनिया को दिखाने के लिए मैं डर गया ये बात मुझे अंदर से जिंजोडती रहती इसलिए मैंने फैसला किया कि ये सच मैं आपको दिखाऊंगा चाहे दर्म के ठेकेदार कुछ भी कहें लेकिन ये मैं आपको दिखाऊंगा इस वक्त मैं तलाबतिलो के एक एरिया में हूँ गोल पंचपीर इस जगा का नाम है एक महिला का मुझे फोन आया पहले वो फोन पर रोती रही उसने कहा कि मैं मेरे माबाब फोत हो गए है उनकी मृत्ति हो गई है जब भी मैं उस कब्रिस्तान में जाती यहां वो दफन है उनके पास जाकर बैठती हूँ उनसे बातें करती हूँ मुझे लगता है कि मैंने अपने माबाब के साथ बहुत गलत कर दिया वो आज ऐसी जगा पे हैं यहां गंदगी है मैंने पहले कब्रिस्तान कहा और यह कब्रिस्तान की बात हो रही है यहां इतनी प्रिकंदगी है यह मेरी समझ से परह है यह लोग जब अपनी माबाब की अपनी बाई बहन की मजार पर आते होंगे शैद मजार कहते हैं इसको पता नहीं कबर पर आते होंगे तो क्या सोचते होंगे और मेरा दूसरा सवाल रो रही थी वो मेरा दूसरा सवाल उनसे यह था इन कब्रिस्तान को मैंटेन को उनकरता है यह किसी की जिम्मदारी होती है उन्हेंने कहा अकाफ की एक डिपार्टमेंट है अकाफ उनकी जिम्मदारी होती है मैं कहीं बार उनके पास जा चुकी हूँ लेकिन कोई फाइदा नहीं हुआ उसके साथ साथ एक चीज़ आपको मैं और बता दूँ इस कबरिस्तान के बिलकुल सामने एक और कबरिस्तान है ये तस्वीरों में आप देख लो पहले एक कबरिस्तान की तस्वीरे देख लो यहां मैं बैटा हूँ, यहां गंदगी है, हालत खराब है और जो दूसरा कबरिस्तान है इसके सामने उसका रख रखाब बहुत अच्छे से है वहां जाओगे, सुकून मिलता है कि अपनों के बीच आए हैं जो हमें छोड़के चले गे और दूसरी बात आपको बता दू शम्शानगाट, कबरिस्तान यह दर्वाजे हैं जनाब, यह खिड़कियां है उस अल्ला तक पहुंचने के लिए जब आपने इस दुनिया को, इस सिंसार को छोड़ना है तो शम्शानगाट और कबरिस्तान वो खिड़कियां हैं, वो दर्वाजे हैं जो आपको भगवान के, खुदा के, अल्ला के दर्कियो ले जाते हैं उसके बाद परिवार कहता है कि हमारी जिम्मेदारी यहां तक थी इसके बाद खुदा के हवाले लेकिन जब वो इनकी इन कबरों पे आते हैं, यहां इतनी गंदगी है इसलिए शायद वो महिला रो पड़ी वो महिला रो पड़ी कि हमारे पुर्खों ने, हमारे माबाप ने ऐसा क्या गलत किया था कि उनको यह जगा नसीब हुई है यह कबरिस्तान है सबसे पाक जगा और यह अकाफ की जमेदारी है कि इसका रखर खाव करना क्यूं इस हालत में है यह कबरिस्तान क्यूं इस हालत में है वो भी बात करते हैं उसी महिला से जिसने मुझे कॉल किया था आपका नम क्या है? सर परवीन चुदरी परवीन जी क्यूं रो रही थी आप फोन पे पूरी बात क्या है? क्या कारण है? सर मेरे ममी मर गए है मेरे अबू मर गए है मेरा बाई मर गए है आप दो बाई थे वो भी मर गए सर आम यहां पे नहीं आती है क्योंकि जब मैं यहां में आती हूँ ना तो सर में उनकी कबर तक नहीं पहुच सकती हूँ, यहां लोग शिराप पीती है, गंद फैंगती है, इतना कुछ करती है ला, सर मुझे इतनी प्राबलम होती है, परसु शब्य कदर था, तो मैं यहां पर अगर बतिये जलाने के लिए आए, जब यहां पोची, सर में इतनी घ कुछ दा के और सवाए इन के, जब घर में दुखी ओती हमें इदर आती हूं, जब इदर आती हूं, यहां का मुहल देखती हूं, यहां का गंद देखती हूं, मिरा दिल इतना गबराता है, इतना डरता है, अब मुझे बताओ, मैं क्या करorton कहाँ, आप इसके लिए किसी दिपार्टमेंट के अकाफ के जिमेंदारी है या आप ने कहा आप उनके पास गय थी उन्हें बहुत बत्तमीजी करके हमें बेजाजा कहते हैं चले जाओ यहां कि जो लोगों को बसाके रखते हैं हमारा कोई लेना देना नहीं जो करने आप ने आपने यह बोला चलो वह तो फिर अकाफ ने जवाब किया दिया उसका कुछ नहीं करेंगे उनको पूछो नहीं आपने पोला ना कि यह इर्लैंड किसकी है अकाफ की है हमने बहुत बार गई है कबरिस्तान किसी का परसनल होता है कभी सबसे पहले थे ना यहां पर कच्छी शोनी नहीं उस्तार महले में जहां पर पाइंट शीदी चोग वहां पर था हम गये में बहुत बार गई यहां पर प्लीज भी आई बहुत कुछ हुआ यहां पर मगर जब उनके पाज यह लैंड जो है डिस्प्यूटर तो नहीं यह किसी का जगड़ा तो नहीं चल रहा है नहीं नहीं किसी का कोई पर देदा था ना उसने कहा तब तो यह कभरस्तान है यह कभरस्तान ही रहेगा तो मैं अकेली मेरी एक बहन यह बढ़ी है तो हम कैसे सारे को चार द्वारी करेंगे आपका नाम क्या है मेरे नाव है नस्लीम शेहनाद, आपके पती भी यहींगे, दिलावर खान, मेरे हस्पेन ने उनकी डेथ होगी है, आप आते उनसे बैटे उनके पास, हम आते हैं जो हमारत बिन होता है, बड़ी जादा इदर हम यह थोड़ी सी जाड़ी है लड़के ने, इदर साथ में रहते है, फिर हमने इदर आके अगरवतिव गरजलाई, मगर जहां के सिर्व रोने के इलावा और कुछ नहीं मिलता है, हम यहां आई नहीं सकते है, आप खुद देख लो यहां कि हालता है, यह तो मुस्पल्टी का गंदगी यही रहती है, हाँ सर आज उठाई है, आज उठाई ह मरने का कोई नहीं, मैं कल मर्जा मुझे कहा दफनाएंगी है, अगर मुझे यहां पर दफन होने की जगा ही नहीं है, आपने अभी बोला कि यह लैंड अकाफ की, इसमें कोई जगड़ा नहीं है, अगर वो अकाफ के लोग यहां आकर को इपचारदवारी करते हैं, जैसे तराजा है यहां भड़ा है, इसके तो काफ़ा है, गांड अप। आपके मतलब की यह लैंड आपकी है, यह लैंड थी न पहले की, इसका कपी थी, आप यह जे अइन sucks अ हम पार भूला, ऐने बोला हमने बोलाध उनको, यहां एक चाचा जी है, तहाँ है मेरे मेरे गो घुन निकाली जो नीचे के बंदे निकालेंगा कारण क्या है वो ऐसे वो अपसर ना उसका नाम पता निक्या वह ऐसे बंदे पर पड़ता है ना आप किसी और के पास नहीं के फिर इतनी गालिये खाके कहां जाना था मैंने वह सबसे बड़ा का आफिस का दफ्तर का आफिसर था उस कुछ है नहीं इंद्र एंगली कर यह गोल पंच पीर ही आता है और यहां पर जो क्या कहते है यह कॉपरेटर वह है जो मुस्पल्ती का भीजिए वह क्या करता है जिद से मैं इसको घर पे भी गई मैंने हाँ जोड़े मैंने का आप एक काम करो यहां पर गंद मत उसे पर यह मैंने कहा कि यह वीडियो में करूं या ना करो अगर यह सच में आपको नहीं दिखाता जो मैं अपनी आँखों से देख रहा हूं और जिन लोगों को कुछ शुबा रहेगा ज्यादा दूर नहीं है जम्मू से मुझे लगता है 10-15-20 मिन लगते हैं तो यह लोग यहां जो दफन हैं शायद बोलते हैं स्पुर्ते खा किया जनको शायद यहीं बोलते हैं तो मुझे यह समझ नहीं आता यह बेदबाब क्यों यह कब्रिस्तान है कोई डिस्प्यूटेट लैंड नहीं है जो महिला ने बताया यहां पर अगर इसकी जमेदारी अकाफ की है तो कैसे यह अपनों के पास आकर वो जो दिन रहता है इनका अपने पास आकर इसे बातें कर पाएंगे यहां अगर्बती जला पाएंगे इन पर फूल माला चड़ा पाएंगे कैसे कि यहां तो बहुत दिक्कत अजनाब इसलिए मैंने कहा कि दर्व के ठेकेदार जो है शायद मेरी इस वीडियो पर अपत्य करें लेकिन उस अपत्य के लिए मैं त्यार हूं यहां आपिस्तान ऐसा भी है कुछ ऐसे लोग बी है जो जहां दफन है उनका जो परिवार है जो जिन्दा है। जो महसूस करते हैं जो आंग से देखते हैं उनको लगता है कि शायद हमने कोई गुना कर दिया अपने लोगों को यहां दफन करके और यह जिमेदारी किसकी है अब यह बताने की मुझे जरूरत नहीं यह सच आपको दिखाना जरूरी था अच्छे लोग भी है अगर इन्हों कि याद है मरना जो मरना नहीं भूले जिनको याद है मरना मुझे लगता है कि कोई अभी भी रो रही है महिला अभी भी रो रही है वह अभी भी परेशान है मुझे लगता है कि जैसा कि महिला ने बताया कि कोई डिस्प्यूट नहीं है अकाफ यहां पे इसको चार्दिवा और इस पर एक्शन हो शुबं कुमार के साथ रविंदर सिंग दस्टेट सेंटिनल के लिए